बसुकल्याम के सभी आवाम को मैं फिर एक बार जनता दल तालोक का प्रवक्त होनी के नाज़ते पार्टी की तरव से जो आपने अत्यवानत कम समय में जो हमको ये वोड दिये उस वोड के लिए शुक्रियादा करता हूँ जैसे कि कुमारणा साब ने पहले भी कहा था कि बाई एलेक्षन जो है जनरल एलेक्षन से अलग होता है और इस बाई एलेक्षन में कुमारणा साब आठ दिन यहाँ पर रहे हमारे स्टेट के सभी जिम्यदार लोग आके हमको सहकारी किये और इलेक्षन के दो पहलो रहते हार और जीद उसमें से अभी हार आई है और हम जनता को जो जनादेश दिया उस जनादेश का स्विकार करते हुए जो गलतिया हम से रही उसको करेट करते हुए आगे जाने का हम निश्चे करते है और संगटन में पाल्टी में जो कुछ कमिया रही उसको पूरी करते हुए आगे जाके फिर एक बार लोगों को साथ लेके हर समाज में एक विश्वास पैदा करने का हम काम करेंगे जो जंतादन सेकुलर जो सही माइनने में सेकुलर पार्टी है जो हमेशा सभी समाज को लेके चलने वाली पार्टी है इसके लिए सभी समाज के उटो को लाने के लिए एक स्टेटरजी तयार करके आगे बढ़ने का हम काम करेंगे और मैं हमेशा ऐसा ही सोचता हूँ कि इस बाई-एलेक्शन में सबसे ज़्यादा अगर हमको किस बात का अगर एक चीज महसुस हुई तो ऐसा था कि इस बाई-एलेक्शन में मनी और मैन पावर और मशनरी का पावर सब्ताधरी पार्टी के तरफ से बहुत यूज हुआ यह भी एक बात यहाँ पर हमको जानने ही पड़ेगी और जो भी खामियां हमें रही है उसको दूर करके आगे जाना यही एक संगर्ष इसका नाम है और वो संगर्ष करने के लिए और बसो कल्यान में फिर एक बार सामाजिक न्याय की लड़ाई लड़ने के लिए हम सब लोग साथ मिलके काम करेंगे इसे आशा करता हूं